बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel. कैसे हैं मेरे व्यूवर्स? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है acne scars. आज मैं आपको बताऊंगी कि acne scars क्या होते हैं, इनके बनने के क्या रीजंस हैं और हम इनका इलाज कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि acne scars क्या होते हैं। पिंपल ठीक होने के बाद जब एक्ने स्पॉट या स्कार्स बन जाते हैं तो ये दोनों ही अलग अलग प्रॉब्लम हैं। ये दोनों स्टार्टिंग में देखने में लाल या काले रंग के होते हैं, लेकिन दोनों का टेक्सचर डिफरेंट होता है। जहां दाग धब्बे का रंग लाल और गहरा होता है, लेकिन ये हाथ लगाने में स्मूथ और प्लेन होते हैं। लेकिन पिंपल की वजह से बनने वाले स्कार्स में एक खाली जगह बन जाती है, जिसे हाथ लगाने पर स्किन खुरदरी सी महसूस होती है। इसलिए इन दोनों को ठीक करने के लिए अलग अलग तरीके का इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है। ये स्कार्स बड़े और छोटे दोनों तरह के होते हैं। अब हम बात करेंगे कि स्कार्स कैसे बनते हैं। कुछ लोगों की आदत होती है कि वो बार बार अपना फेस टच करते हैं। अपने फेस को टच करने से अवॉइड करें, क्योंकि हमारा हाथ सारा दिन तरह तरह की चीज़ों को टच करता है और डस्ट वगैरह लगती है। आपकी फिंगर टिप्स के अंदर बैक्टीरिया हो सकता है, वही डस्ट जो हमारे हाथों पर लगी होती है हमारे फेस पर लग जाती है और यही डस्ट पोर्स के अंदर चली जाती है और पोर्स ब्लॉक हो जाता है, जिससे पिंपल वगैरह बनते हैं। जब पिंपल बन जाता है तो कोशिश कीजिए कि उसे पॉप ना करें। आप अपने हाथों से दबाकर निकालने की कोशिश करते हैं। ये ज़रूर है कि पीप निकालने के बाद जो आपको पेन या इरिटेशन होती है वो कम हो जाती है। वैसे भी पिंपल ऑलमोस्ट तीन या चार दिन के बाद खुद ही ड्राई होकर ख़त्म हो जाता है। ये नेचुरली होता है, लेकिन अगर आप खुद पॉप करते हैं तो इससे स्कार्स बनने का ख़तरा होता है। अब हम बात करेंगे कि इन स्कार से बचने के लिए हमें किन बातों की केयर करनी चाहिए। अगर आपके फेस पर पिंपल है तो आपको अपने फेस को कम से कम दिन में तीन से चार बार ज़रूर वॉश करना चाहिए। रात सोने से पहले अपने फेस को ज़रूर वॉश करके सोया करें, क्योंकि सारा दिन की डस्ट और पसीना वगैरह आपके फेस से साफ़ होना ज़रूरी है। अगर आप सोप वगैरह यूज़ करते हैं तो उसको अवॉइड करें, क्योंकि साबुन में बहुत ज़्यादा केमिकल होते हैं। अगर आपके फेस पर acne है तो कोशिश कीजिए कि अच्छे ब्रांड का फेस वॉश यूज़ करें। स्क्रब वगैरह का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। इसके अलावा आपने सनस्क्रीन ज़रूर यूज़ करना है ताकि आपकी स्किन धूप से बची रहे और मज़ीद डैमेज ना हो। पानी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। फ्रेश जूस और सैलेड वगैरह का इस्तेमाल अपनी खुराक में ज़रूर शामिल करें। व्यूवर्स, स्कार्स के लिए मैं आपको आज बहुत ही बेस्ट रेमेडी बताती हूँ, जिसको यूज़ करके इंशाल्लाह आपकी ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। तो चलते हैं अपनी रेमेडी की तरफ। हम लेंगे एक बर्तन, अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी। व्यूवर्स, मुल्तानी मिट्टी में कई तरह के मिनरल्स होते हैं जो स्किन को डीप क्लीन करके ऑयल, डस्ट और पोल्यूशन को दूर करने में बहुत मदद करते हैं। इसके बाद हम लेंगे दालचीनी। हमने इतनी दालचीनी का टुकड़ा लेना है और इसको पीस कर इसका पाउडर बना लेना है। हम इसमें डालेंगे एक चम्मच दालचीनी का पाउडर। दालचीनी का पाउडर बहुत बेस्ट acne scars treatment है। दालचीनी का पाउडर में ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं कि अगर आपको कहीं चोट लग जाए और खून निकलना शुरू हो जाए तो इस पर दालचीनी का पाउडर लगाएं तो फ़ौरन खून बंद करने की सलाहियत रखती है। इसके साथ साथ अगर स्किन के ऊपर स्कार्स हो जाएं तो उनको भी श्रिंक कर देती है। दालचीनी पाउडर स्किन को स्मूथ बनाकर बम्प फौरी तौर पर कंट्रोल में लाती है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो चम्मच फ्रेश एलोवेरा जेल के। Fresh aloe vera gel pimple से होने वाले स्कार्स और डैमेज स्किन को भी हील करने में बहुत मदद करता है। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा जेल ना हो तो आप मार्केट की एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हैं। इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करके इसका पेस्ट रेडी कर लें। अब हमने अपने फेस और हैंड को अच्छी तरह वॉश करना है और एक ब्रश की मदद से हमने जिस जगह स्कार्स बने हुए हैं वहाँ पर हमने इसको अप्लाई करना है और इसकी एक मोटी सी लेयर हमने अप्लाई कर लेनी है। इसके बाद हमने इसको ड्राई करने के लिए छोड़ देना है। जब ये अच्छी तरह ड्राई हो जाए तो सादा पानी से वॉश कर लें और कोई सा मॉइस्चराइज़र लगा लें जो आपको सूट करता है। व्यूवर्स, इस बात का ख्याल रखें कि इस पैक को रात सोने से पहले इस्तेमाल करना है। अगर आपके स्कार्स स्टार्टिंग में हैं और छोटे हैं तो इस रेमेडी को यूज़ करने से इंशाअल्लाह दो माह में बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। और अगर आपके स्कार्स बहुत पुराने और बड़े हैं तो इनको ठीक होने में कम अज़ कम छः माह लग सकते हैं, क्योंकि ये होम रेमेडी है, इसके रिज़ल्ट ज़रूर मिलेंगे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता सब्र के साथ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब इजाज़त चाहती हूँ, अल्लाह हाफिज़।